हेलो तो आज हम बात करेंगे Evion LC टाइ tomlet के बारे में जाती है God को अलग अलग बिमारियों में प्रियों की जाती है और ढहर सारफ अधिया इस टाइबलेट के जो कि आगे बात करेंगे हम और हम बात करेंगे और किस-kिस प्रोब्लम से यूज कर सकते है् कैसे का प्राइज है, कैसे यूज करना है और कैसे का साटिफेक्ट है इन सभी का बात करेंगे हम इसे वीडियों में शुरू करने से पहले अगर चैनल आप नहीं है तो हमारे चैनल ने जो सब क्राइब करें चले शुरू करते हैं दोस्तो यह Avion LC Tablet जो कि Procter & Gamble Health Limited Company की है और इसके प्राइज के बात करें तो 47 रूपीज है जो कि इस टीप में 10 टैबलेट एवलेवल है दोस्तो यह टैबलेट आपको किसी वीमेट के स्टोर पे बहुत रजाने से मिल जागा तो आप आप हमसे प्रसेस कर सकते हैं चलिए हम बात करते हैं इसके इंके रेंट के बारे में तो हम एकते हैं विटाइमिन E and Levocornitine और इधर को एकते हैं विटाइमिन E 2MG, Levocornitine 113MG एवलेवल है दोस्तो इसको यह टीपलेट जो कि कही सारे समस्यों में प्रियोग की जाती है चलिए हम बात करते हैं और किन-किन प्रॉब्लम्स में यूज कर सकते हैं इस टैबलेट को RT-Blockage होने के कारण बॉडी के किसी भी पार्ट्स में सूजन और दर्ध होने के समस्या हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए यूज किया आती है कौणिटीन डिफैंसल नाम के एक बिमारी होती है जिसके वैसे मासपेशियों में दर्ध, मासपेशियों में कमजोरी, ठकान, हार्ट और लीवर समंधिद कई बिमारी हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए भी डी जाती है 6. किसी भी patient को high blood pressure की समस्य हो जाती है तो उसको control करने के लिए भी दी जाती है 7. improper metabolism की शिगायत हो 8. ये tablet मास्पेशियों को मजबूत बनाता है जैसे कि मास्पेशियों से सम्मधिद कोई समस्या हो तो उसको ठीक करने के लिए भी दी जाती है 9. हड़ियों में joint में कोई problem हो 10. nutrition की कमी हो 11. ये tablet blood flow को बठाती है 12. बालों में कोई समस्या हो 13. इसकी इसम्मधिद कोई problem हो तो उसको भी दूर करती है tablet तो दोस्तों इस tablet को इन सभी समस्या में यूज की आती है चलिए हम बात करते हैं इसको डोस को बालों में इसको करें एडल्ट को एक tablet दिन में एक बार दी जाती है खाने खाने के बाद बाकि डॉक्टर अपने अकोर्डिंग पेशन के age, weight और condition देखकर डोस देते हैं डोस को घणाते भी है और बठाते भी है दोस्तो वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि जो भी product हम यूज करना चाहते हैं उनका side effect हमें मालूम होना चाहिए और साथ ही साथ उनकी पूरी जानकारे भी होनी चाहिए और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप comments box में पूछ सकते हैं अगर आपको किसी भी दबाई से संबंदित जानकारी चाहिए तो हमें comment box में पूछ सकते हैं ठीक दोस्तो फिर मिलते हैं next video में धन्यवाद